आज बनाएंगे चिल्ली बेबी कॉन, खटे, मीठे, चटपटे, बच्चे और यंसर्स की पसंदीदा डिस और बनाने में एक दमासा, नमस्कार, निशामदलिका.com में आपका स्वागत है, तो शुरू करते हैं, ये 200 ग्राम बेबी कॉन, सबसे पहले इन्हें काटेंगे, थो चोटा हो, तो दो तुकड़े बना लीजे, ये सारे कट गए, आप इन्हें बॉल करेंगे, तो आईए गैस के पास, यहां हमने इतना पानी लेकर गैस पर बॉल करने रख दिया, जिसमें के बेबी कॉन आसानी से डूब जाएं, पानी में उबाल आ रहा है, इसमें डाल दी अब इन्हें छान लेते, फ्लेम बन, ये नीचे जो पानी आया है, वो भी काफी नीटिसियस है, आप किसी सूप बगेरे में इसे यूज़ कर सकते हैं, अब इन्हें निकाल लीजे एक बड़े बोल में, ये एक चौथाई कप कॉन फ्लोर, और एक चौथाई कप मैदा, लेकिन सूखा-सूखा दिख रहा है, तो हम इस पर छिड़केंगे थोड़ा सा पानी, दो चमच पानी डाल लिया और अब इसे मिलाते हैं, बस इतना ही पानी डालिये कि मैदा और कॉन फ्लोर बेबी कॉन के उपर अच्छे तरीके से चिपक जाएं, थोड़ा सा और, बेब हाँ से डालना चाहें, हाँ से डाल सकता है, आदे डाल दिया हमने एक बार में, इतने ही कढ़ाई में आ रहा है, बचे हुआ दूसरी बार में तल लेंगे, दो-तीन मिनिट सीखने के बाद इन्हा पलट लीजिए, और अच्छे गोल्डन ब्राउन होने तक तल लीजिए, फ यह चारो और एक से सिख पाएंगे, और फ्लेम को मीडियम हाई रखें, ज्यादा तेज नहीं, यह एक ही बार में अच्छे कुरकुरे सिख जाते हैं, लेकिन आपको बाद में सर्व करने हैं, तो आप इने थोड़ा सा कम सिखे हुए, तब ही निकाल लीजिए, और जब सर्मा गरम तेल में डालिए, क्रिस्प कीजिए, सॉस बनाकर लपेटिए और सर्व कर दीजिए, पांच से छे मिनिट में यह बढ़िया क्रिस्पी तल कर तैयार हो गए, फ्लेम बन, बेबी कोन तल गए, और यह देखें कितने क्रिस्पी बने हैं, अब आईए, इनके लिए सॉस सेयार करते हैं, कडाई में डाल दीजिए, एक बड़ा चमच भरके और इसे गरम होनी दीजिए, यह एक हरी मिर्च कटी हुई, और आदा चोटी चमच ग्रेटेड अधरक, इसे आप बारी काट करके ले सकते हैं, या फिर अधरक का पेस्ट भी ले सकते हैं, और यह दो दीजिए, और उन्हें भी गुलावी होने तक भून लीजिए, यह एक सिमला में थोड़ी सी आदा पौना इंच के चोको टुकडों में कटी हुई, और अब फ्लेम को कर लीजिए, तेज और तेज फ्लेम पर इसे थोड़ा सा भून लीजिए, इसे जाधा कूप मत कीजिए क्रेंची ही रखिए, और अब यह जो बेवी कॉन का पानी था, उसी में से एक टेबल स्पून पानी डाल देते हैं, ताकि और कुक ना होती रहें, यह आदा छोटी चमच लाल मेच पाउडर, आप इसकी जगे एक छोटी चमच रेट चिली सॉस भी ले सकते हैं, यह एक चो आप डालिए, एक छोटी चमच सोया सॉस, एक चमच विनेगर, दो टेबिल स्पून टमेट सॉस, और चोथाई चोटी चमच नमक, नमक बेवी कॉन में है, सोया सॉस में भी नमक होता है, तो थोड़ा धिहान से डालिए, सॉस को थोड़ा गाडा बनाने के लिए, एक छोट ले लिया इसमें डालेंगे थोड़ा पानी तो मैं यही वाला पानी यूज़ कर रही हूं जो बेबी कॉन उबालने के बाद निकला था अच्छे तरीके से घोल लीजिए इसमें लंपस ना रहें इसे भी डाल दीजिए अब इसे दो मिनिट कुक कर लीजिए अच्छी सी थिक भारे बने हैं बस बहुत देर तक कुक मत कीजिए वनना यह थोड़े से नरव होने लगेंगे साथ करते हैं चिल्ली वेवी कॉन बन गए पहुत ज़्यादा टेस्टी बने हैं और बनाने में थोड़ा सा ध्यान रखना है जब बेबी कॉन के ऊपर आप मसाला और कॉन फ्लोर डालें तो उनमें पानी थोड़ा सा कम डालें उतना ही जितना कि मसाला और कॉन फ्लोर बेबी कॉन के ऊपर अच्छे तरीके से लिपट जाए अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो मसाला और कॉंट फ्लोर नीचे चला जाएगा बेबी कॉंट के उपर अच्छे तरीके से कोट नहीं होगा और तलते समय धिहान रखिए कि ओईल अच्छा गरम हो और फ्लेम भी तेज हो फटा-फट क्रिस्प हो जाएं जले नहीं और सॉस बनाने के लिए सारे इंग्रिडियंट्स पहले ही निकाल लीजे सॉस बहुत जल्दी बन जाता है और तले हुए बेबी कॉंट को सॉस में लफेट दीजे सर्फ कर दीजे आप बहुत अच्छे चिल्ली बेबी कॉंट बनाकर तयार करेंगे तो आप इने बनाईए खाईए और बताईए कैसे लगे और ये भी बताईए कि मुझे आपके लिए और क्या बनाना है अगर मेरा चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज तुरंट कर लीजे बेल आइकन भी दबा दीजे ताकि मेरी नई रेस्पेज के नोटिफिकेशन्स आपको मिलते रहें लाइक और शेर भी कर दीजे